शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें लिके हमने तो उसे बस जरा सा कुछ क्या बोल दिया कि उसके तो आसो के नल चाल हो जाते है बस भावी आज का आपका बोलने का तोटा खत्म हो गया हां हमारा मतलब है शान्त हो जाईए न चुप हो जाईए तनुचा जी ये मन भूलिए कि हमारी भी एक बेटी है कल ससुराल में इसके साथ ऐसा होगा न तब जाकर आपको अपने कर्मियाद आएंगे हां हां हमारे कर्म तूटे उसका क्या कल गोद भराई में हमारा सर नीचे होगा और उसकी सिम्मेदार बस यही होगी बस मम्मी अब शर्दा के खिलाब में एक और शब्नी तूलूँगा पढ़ गई कालेजे को ठंड़क पेटे को मा के खिलाफ तरके मम्मी अब है प्लीज रहने दीजी जदा तूम थीप होगी अबे शर्दा को अंदर लेजा पिटा शर्दा यह अजकल की लड़किया कुछ नकुछ होता ही रहता है नहीं तो क्या भाभी अजकल की लड़किया ना बहुत ही कमजोर होगी हमारा मतलब है एक महिने से इसने खाट पकड़ी हुए लेकिन ये तो ठीक होने का नाम ही नहीं ले रहे उल्टी हो गए अरे जित्तु जित्तु श्रदा तो ठीक ही नहीं जबर्दस्त हो गए है परकुआण अरे बेता शुरू शुरू में असा होता है गपराने की कोई बात नहीं है मतलब अब क्या शुरू हो गया इसको इस घर की खुशिया वोगल तु पापा बनेवादा है हम जानते थे कि मादा शुरू है हम जानते थे कि माता रानी हमें कभी निराश नहीं करेंगी हाभी अब इतना बोलती रहती है तो माता रानी कैसे आपको निराश करती है हाँ आपकी बात तो मान नहीं थी है ना हाँ कुश्रो हो दोनों में रितू कल कीर्थी के गोद भराई में देखेगा कैसे हम अपनी खुशी का ढोल बचाते हैं अरे अब चलिए बहुत ही तैयारिया करनी है चली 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 अब क्या मुझसे भी शर्माओगी यहां देखो अरे यार आज तो इन आंसों को चुट्टी दे दो अब तो को जोना? अब तो को जोना? सभा दिखाओ तू अरे वाद आज चेहरी की चमग तो किछा लग यह मेरी शद्दा के कर गोद बॉराई में जब फीके पढ़ने वाल है सोनू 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 अरे मेरा सोनू बाबू कहा चला गया सोनू कहा है सोनू बाबू हाँ कहीं बैट की नीचे तो नहीं चुक गया लगता है सोनू बाहर है कमरे से है ना पकर लिया हाँ रोफे के पीछे चुपा बैठा था है ना आपको सब कुछ कैसर पता होता है क्योंकि मम्मा को सब पता होता है चलो अब दूद पीने का वक्त हो गया है हाँ मुझे दूद नहीं पासा मुझे दूद नहीं पासा अरे दूद पीने से आप स्रॉंग बनोगे चलो मेरे मत्च्चा दूद नहीं पीना? जूद पीना फिरने? आरे ना आरें तूद आप है आप ही नहीं से बिगाड के रख था है मेरी एक बात में सुनता आप्ने समाल्यय में से शड़ब शड़ब तुम शोफय परी सो गई वह पताने अचानक से कब आँख लग गई आप कुछ कह रहे थे हाँ वो नीचे जाना है गोद भराई की तैयारी करनी है जी आजाओ अचानक से कुछ कह रहे थे हाँ भराई की तैयारी की तैयारी करनी है को भी अचानी ने बोला वो सब सच है जोज जोज के लड़ाई जगड़ों से मैं तंग आगया और ही जानता की कब और कैसे लगए मुझे उससे प्यार होगा इतनी महनत क्यों करिया अपने बेकार के फिर से दो दो जोड़े कप्डे खरीब में पड़े होंगे आपको किरती वरुन जल्दी चल्दी तनुजा एक बहुत बड़ी खबर लेकर आई है चल्दी चल्दी जी जी कल शाम छे बजे जरूर आईएगा हाँ अरे अलोच ये इतना हल्ला किस बात थे मैं भी समझने को शीच कर दो लो बताओ पूरी दुनिया में दिंडोरा पीटने को आप तयार है लेकिन अपनी संधन को भी तो बता दीजिए तनुजा भाबी जित्तु जी तनुजा जी ने हमें पहले ही बता दिया था कैसे हो अच्छे हो दीदू जी क्या हो रहा है बस तुम इतना समझ लो कि अब तुम्हारी तरक्की होने वाली है हाँ अब इस घर में दो दो गोद भराई होगी आप बनेंगी दूसरी बार दादी और हम बनेंगे दूसरी बार नानी अरे अब हलके फुलके में बात नहीं बननी क्योंकि अब होगी जश्न की तयारी दुगनी अरे वाँ क्या आइडिया दिया थाए जी मतलब कवीदा में बातें तो मैं भी कुछ बोलोंगी सब मुझे भी दो बधाई क्योंकि मेरी भी आप बनने की बारी आई माता रानी की कृपा है जिन्होंने तुझे ये खुश कवरे दिलाई जीवन में इतनी प्यारी जोडी है मिलाई और इस खबर से तेरी हर चिंता दूर बगाई वाँ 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 दीदू वो बारा को जैसे बड़ी बहन होके अगर हमारे बच्चे ने आपके वाले पे रोब नहीं जमाया न तो हम समझेंगे वो हमारा नहीं पराया है हे भगवान कीर्टी कब अकल आएगी हब तो बस माता रानी से यही प्रातना करते हैं हर बच्चे में गुनाए श्रद्धा जैसा अरे भाभी कल गोध भराई में कुछ सहेलिया हम भी बुलाएंगे और उनके सामने अपनी खुशी का ठोल हम भी बचाएंगे हां हां कुछ सहेलिया मैं भी बुला लेती हूँ अपनी बेटियों की खुशिया सबको बता देती हूँ अरे भाई बुझे बाले पिता को मी तो बदाई दो अरे क्या ताओ जी सब लोग कितना च्छा कवीता में बोल रहते आपने तो पुरी कुपरी चेनी तोड़ दी अब आरती तु चिंदा मत कर ये चेन मैं नहीं तोड़ूगा इस नए सफर में अपने भाई का साथ कभी नहीं छोड़ूगा और किरती भाई किरती हम ताओ जी ताईजी बनेंगे या मौसा मौसी जो भी हो इस बार हर नया रिष्टा मैं प्यार से जोड़ूगा और अब तो मैं दुगनी खरीदारी करूँगा दोनों बच्चों को बराबर से बिगाड़ूगा अरे वरून ऐसे कैसे अकेले चल दोगे? अरे बच्चों के लिए कैसे करते हैं खरीदारी? अब तुम देखोगे एक पार चलके डॉक्टर को दिखवा ने किया अब तुम ठीक कह दिए, मैं कलके लिए पुछता हूँ जी रित्तु ने इसे बुलाया है क्या? हमें तो नहीं बुला विजय जी को रित्तु ने नहीं, तनुजार हमने बुलाया है जाये, जाये, स्वागत कीजिये जायाँ नहीं जाये, स्वाइब आपको भी आपको भी आपको भी जापको भी आपको भी आपको अपको आप को आप को यहां किसे बुलाया हमारा मतलब है कि आप यहां कैसे आप असल बात है कि आप तो अपने उकेशन में मुझे बुनाती नहीं तो इस बार आपकी भावियों ने महर्बानी कर दे यह आज कर ना हमारी भावियों के तुमाव बहुत चलने लगे वैसे बहुत खुबसूरत लग रही है आप अजे खीटी आगे रजए खकर वावियों के अजे खुबसूरत कर बारी आपकीया झाटी ए interns ओदाने खीएश्या कर दो आपकी खवद्छार्या के खीएश्यंट रहींस कर देख वो इस्टी हो? नुट हो प्यारी लग रहे हो हम ये मादरानी का अशिरवात लेके आए थे श्रद्धा और कीपी दोनों के लिए श्रद्धा देखा है नहीं दो रही है अरे नाम लिया और आगे है वो श्रद्धा बेटा सब तुमारा इंतिजार कर रहे है अब बेटा रपोर्ट में के एक गंटे में घरी आजाएगी बहुत प्यारी लग्री हो और आप दी अच्छे ये सब छोड़िये और पेटा अंदर चलो तुम तुम्हारी बहुकी बहादुरी कीता दाद देनी पड़ेजी तनुजा उसने इतना कुछ सहा देके कुछ भी खड़ी है और अब तो वो मावट में लानी है अरे हम तो रोज माता रानी के सामें दिया जलाते हैं कि हमारे घर का चिराग जल से जल घर आ जाए शता पेटा तुमने बाहर कुछ खाया तो नहीं ना नहीं हम तुम्हारे लिए जूस बना के रखें हम अभी लाते हैं हां अरे आप सब लोग बाते ही करते रहोंगे क्या इतना बड़ा खुशी का मौका है तो थोड़ा नाज़ा नहीं आज गाना तो बनता है ना क्यों बुआ जी हम बिल्कुल तयार है चलो शुरू करते दिलिप भया आप सारी जैन्स को लेकर उपरी मंजिल जाकर बैठी चाहे नाश्ता आप लोग का इंतजार कर रहा है ये लेडीज का फंक्शन है जैन्स नॉट अलाओ चलो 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 जी जी बिल्कुल ओकी नहीं है आपको भी जाना है चलिए जाइए हुआ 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 है हुआ ह Müार आप केसी है नन हार सा एक चांद तेरी आंगन में आने वाला है सनाह चारो और है अब उज्यारा जाने वाला है दन्हासा एक जंद तिरे आंगन में आने वाला है सनाह चारोर है अभूजिया राजाने वाला है हाथों से अपने जो सपनों का संसार सजाया था मीठी खुशियों थूणियों कोई भरने वाला है हस्ता का तानट खट सा हम समका आखों का तारा घर को और रंगीन बनाने कोई आने वाला है चलिए अब रासम की शुरुवात करते हैं माँ हम चाते हैं कि रासम की शुरुवात दीदू से हो चद्भा के शुभातों से ही हम रासम की शुरुवात करेंगी भावी क्या हुआ चली ना शुभा माने मान सकती तुम्हें अशुब हातों से अपनी बहु की गोद भराई के रसम नहीं कर सकती